गुश खोरो पर लोकायुक्त की कारवाई का डवल डोज सिंग रॉली में सायक भू अर्जन अधिकारी तो रीवा में एडियम का बाबू रिश्वत लेते गरिफ्तार बता दें कि रीवा में लोकायुक्त ने गुरुवार को गुश खोरो को डवल डोज दिया है एक ही दिन में दो कारवाईयां की हैं सुभा सिंग रॉली में सायक भू अर्जन अधिकारी और साम को रीवा के कलेक्टरेट में दविश दे कर अपर कलेक्टर के बाबू को पैंटिस सो रुपे की रिश्वत लेते पकड़ा गया है जिसके लिए 23 जून 2022 को कलेक्टरेट कारिया ले रीवा में आवेदन किया गया था ने करवाई करते हुए बाबू आसितोज मिश्रा को 35 सो रुपए के रिश्वत लेते रंग यहां तो कलेक्ट्रेट में गिरिफ्तार किया है मुनिश कुमार प्रजापती हमला यह था सर बीवा पंजियन करवाने के लिए दो महीना से चक्र लगा रहे थे वो 6,000 की माग किया था उसमें 25 सो रुपए पहले दे चुके थे वो काम नहीं कर रहा था इसलिए हमको विवास होकर यहां लोका युक्ति में सिकाइट करनी पड़ी अज दो समिस्रा रीडर अपर कलेक्टर की शिगायत करता हैं श्री मुनिश कुमर प्रजयपती के पस्चाद भी मेरा प्रमान पत्र नहीं बना के दिया जा रहा है उसकी एवज में एडियम साब के बाबु श्री आशू तोष मिश्रा जी 6,000 रुपे की रिश्वत की मांग कर रहे हैं बाबु को रिश्वत राशी लेते हुए रंगया तो ट्रेप किया गया है